CreditCares tutorial में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि आप अपना आधार PDF में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र खोलना है। उसके बाद आपको UIDAI खोजना है। खोजने के बाद आपको यह पृष्ठ दिखाई देगा तो आपको भाषा का चयन करना होगा। भाषा का चयन करने के बाद इस पृष्ठ में आप आ जाएंगे तो आपको विज्ञापन को हटा देना है और स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ गेट आधार के नीचे download आधार का विकल्प दिखाई दे रहा होगा तो उस पर क्लिक करें। उसके बाद यह लॉगिन पृष्ठ आपके सामने खुलेगा तो सीधे आपको लॉगिन पर क्लिक करना होगा। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सत्यापन के लिए आधार नंबर जोड़ना होगा और उसके बाद यहाँ लिखे हुए पार्ट को यहाँ भरना होगा और सेंड OTP पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पंजीकरण नंबर पर एक OTP जाएगा, उसे यहाँ भरना होगा। OTP भरने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने यह पृष्ठ खुलेगा तो यहाँ पर download आधार पर क्लिक कर दें। उसके बाद एक और पृष्ठ खुलेगा, यहाँ पर नीचे डाउनलोड के विकल्प पर क्लिक कर दें। आपका आधार डाउनलोड हो गया होगा, पर उसमें पासवर्ड लगा होगा। तो पासवर्ड आपका होने वाला है आपके नाम के पहले फोर अक्षर और उसके साथ आपका जन्म साल। तो यहाँ तीन डॉट पर क्लिक करें। उसके बाद डाउनलोड पर क्लिक करें और ऊपर में आपका डाउनलोड किया हुआ PDF दिखाई देगा, उसे खोल लें। फिर यहाँ पर फाइल खोलने के लिए पासवर्ड मांगेगा तो आपको यहाँ पर अपने नाम के पहले फोर अक्षर डालना है और साथ में जन्म साल डालना है। उदाहरण के लिए जन्म साल 1999 है तो मेरा आधार खुल जाएगा। इस तरह से आप अपना आधार डाउनलोड कर सकते हैं। CreditCares से जुड़ने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और ऐसे वीडियो प्राप्त कर सकें।